नमस्कार दोस्तों, मैं शंभू नायमा आपका हमारे चैनल Horti Mantra में स्वागत करता हूं। आज हम लेकर आए हैं vegetable crop में king of vegetable potato को, जिसे king of vegetable के नाम से भी जाना जाता है और इसे ही पुअर मैन फ्रेंड, गरीबों का दोस्त इसे ही कहा जाता है, क्योंकि सबसे ज़्यादा अगर कोई सब्जी खाई जाती है तो वो खाई जाती है आलू की सब्जी। पुअर मैन स्ट्रेंथ, और इसी को ही पुअर मैन स्ट्रेंथ के नाम से जाना जाता है। आगे बात कर ली जाए तो इसका जो वानस्पतिक नाम या बोटनिकल नेम है वो है सोलेनम ट्यूबरोसम, वो है सोलेनम ट्यूबरोसम। और अब इसकी फैमिली की अगर बात करें तो इसकी जो फैमिली है वो है सोलेनेसी फैमिली। इसकी जो फैमिली है वो है सोलेनेसी फैमिली, ये सोलेनेसी फैमिली से बिलोंग करता है। और इसके क्रोमोसोम नंबर की बात करें तो इसका जो क्रोमोसोम नंबर है वो है टू एन बराबर या फोर एक्स बराबर फोर्टी एट। फोर एक्स इसलिए है क्योंकि जो, जो सोलेनम ट्यूबरोसम है ये टेट्राप्लॉइड स्पीसीज है, तो इसका जो क्रोमोसोम नंबर है वो है अड़तालीस फोर्टी एट। ओरिजन या उत्पत्ति स्थान की बात करें तो जो आलू का उत्पत्ति स्थान है वो है tropical South America. Tropical South America इसका ओरिजन या सेंटर ऑफ ओरिजन या जिसको कह, कह सकते हैं उत्पत्ति स्थान, वो है इसका tropical South America. Probable ancestors of all cultivated potato is Solanum steno, stenotonum. जो इसका प्रोबेबल इंसेस्टर माना जाता है, जो इसका Potato ट्यूबरोसम या जितने भी कल्टीवेटेड डिस्ट्रिक्ट जिनकी जिस आलू की खेती की जाती जाती है उनके जो पूर्वज माना जाता है वो माना जाता है सोलेनम स्टोनोटोनम। सोलेनम स्टोटोनम को ही सभी कल्टीवेटेड जितने भी आलू हुए जिनकी खेती की जाती है उसका पूर्वज माना जाता है। In India potato was introduce in early seventeen century from Europe by Portuguese. Bharat में जो आलू लाया गया था वो ला गया, लाया गया था जो सत्रहवीं शताब्दी है उसकी शुरुआत में लाया गया था पुर्तगालियों के द्वारा, और ये लाया गया था यूरोप से। ये कहाँ से लाया गया था? तो आलू जो इंट्रोड्यूस हुआ है भारत में वो हुआ है पुर्तगालियों द्वारा सत्रहवीं शताब्दी में, और ये हुआ है यूरोप से। Potatoes are provide a source of low cost energy to the human diet. जो आलू है उसके द्वारा जो मनुष्य का जो खाद्य पदार्थ है उसमें सबसे ज़्यादा अगर आ, कोई एनर्जी देता है वो भी कम लागत में, तो वो है आलू। आलू के द्वारा सबसे ज़्यादा एनर्जी प्राप्त होती है, वो भी कम लागत में। Potato is fourth major food of the world after rice, wheat and maize. चावल, गेहूं और मक्का के बाद अगर सबसे ज़्यादा कोई खाया जाने वाला भोजन है तो वो है आलू। ये चौथा सबसे मेजर फूड है। India is world second largest producer of the potato after China. Bharat जो है विश्व में दूसरा सबसे बड़ा आलू उत्पादक देश है। पहला है चाइना और दूसरा है Bharat. Highest area and production in Uttar Pradesh. Bharat में अगर सबसे ज़्यादा कहीं आलू पैदा होता है तो वो होता है उत्तर प्रदेश, और उत्तर प्रदेश के बाद दूसरे नंबर पर आता है West Bengal. International year of the potato is 2008। जो अंतर्राष्ट्रीय आलू वर्ष घोषित किया गया था यूनाइटेड स्टेट के द्वारा, वो घोषित किया गया था 2008 को। 2008 इंटरनेशनल Potato ईयर था। It is a staple food of Ireland. आलू है, आलू आयरलैंड का स्टेबल फूड है। आलू को ही आयरलैंड का स्टेबल फूड माना जाता है। इसी के कारण जो लेड ब्लाइट के कारण जो फसल खराब हुई थी तो उसको आयरलैंड फेमिन या आयरलैंड का अकाल के नाम से जाना जाता है। Potatoes are rich source of starch, vitamin, specially vitamin C and vitamin B one and mineral. तो जो आलू है वो स्टार्च, विटामिन और विटामिन में भी विटामिन सी और बी वन का समृद्ध स्रोत हैं। Potato is grow in all India except Kerala. आलू की खेती भारत में लगभग सभी राज्यों में की जाती है, केरला को छोड़कर। CPCRI Central Potato Research Station was establish in 1949 at Patna, Bihar. उन्नीस सौ उनपचास में जो Central Potato Research Institute station है उसकी जो स्थापना हुई थी वो हुई थी पटना बिहार में। इसकी स्थापना सबसे पहले हुई थी C P C R, C P R I की पटना बिहार में। उसके बाद ब्रीडिंग पर्पस से इसको शिफ्टेड कर दिया गया था शिमला में। ब्रीडिंग पर्पस से इसको शिमला में शिफ्ट कर दिया गया था 1956 के दौरान। 1956 में ये पटना से शिमला शिफ्ट हो गया क्योंकि ब्रीडिंग पर्पस से, क्योंकि वहाँ लो टेम्परेचर होता है और लो टेम्परेचर में एफिड का जो इन्फेस्टेशन है वो कम हो, हो पाता है। इसी के कारण इसको शिफ्ट किया गया था कहाँ, शिमला में, ब्रीडिंग पर्पस से। International Potato Centre was establish in seven nineteen seventy one at Lima Peru. जो अंतर्राष्ट्रीय आलू का जो सेंटर है उसको इस्टेब्लिश किया गया था लीमा पेरू में 1971 के दौरान।
अब आगे बात करें Potato, जो कल्टीवेटेड Potato है टेट्राप्लोइड, जो खेती कर खेती लायक जो आलू है वो टेट्राप्लोइड है। Potato is dicot, thermosensitive and C three plant. आलू है, आलू जो का जो पौधा है वो सी थ्री पौधा है और थर्मोसेंसिटिव प्रकाश से का भी प्रभावित होता है और डाइकोट है। Seed plot technique was given by Pushkarnath. जो सीड प्लॉट टेक्निक है आलू की सीड प्लॉट टेक्निक वो पुष्करनाथ के द्वारा दी गई थी 1965 के दौरान। True potato seed was, true potato seed TPS technique was given by Ramanujan. जो ये जो रामानुजन है ये फर्स्ट डायरेक्टर है CPRI के, जो सेंट्रल Potato रिसर्च स्टेशन है या इंस्टीट्यूट है उसके ये फर्स्ट डायरेक्टर थे रामानुजन, और इन्हीं के द्वारा ट्रू Potato सीड की टेक्निक दी गई थी। Potato is propagate by seed और seed tuber. Potato was propagate by seed tuber. वैसे इसका जो प्रोपोगेशन होता है ट्रेडिशनली या व्यावसायिक अगर इसका जो प्रोपोगेशन माना जाता है तो वो ट्यूबर के द्वारा या सीड ट्यूबर के द्वारा होता है और इसका सीड के द्वारा भी प्रोपोगेशन होता है। ऑप्टिमम साइज ऑफ ट्यूबर 30 से 40 ग्राम, जो ऑप्टिमम साइज होना चाहिए जो ट्यूबर का वो होना चाहिए कम से कम उसका वजन 30 से 40 ग्राम उसका वजन होना चाहिए। सीड रेट की बात कर ली जाए तो 1500 से 2500 किलो अपने को ट्यूबर चाहिए प्रति हेक्टेयर के लिए। जो ट्यूबर चाहिए वो चाहिए 1500 से 2500 किलो, वो भी डिपेंड करेगा किस पे, ट्यूबर की साइज़ पे। अगर हमारा इस साइज़ का ट्यूबर है तो वो लगभग 2000 किलो के आसपास लगेगा। अगर छोटा है तो ज़्यादा लगेगा और बड़ा है तो वो और ज़्यादा लगेगा। डिपेंड किस पे करता है, उसकी साइज़ पे डिपेंड करता है। अगर ट्रू Potato सीड की बात कर ली जाए तो एक हेक्टेयर के लिए 100 से 120 ग्राम ट्रू Potato सीड की आवश्यकता होती है। अब स्पेसिंग की बात करें तो जो रो टू रो स्पेसिंग रखी जाती है वो रखी जाती है 45 से 60 सेंटीमीटर, और जो प्लांट से प्लांट की स्पेसिंग रखी जाती है वो रखी जाती है 15 से 20 सेंटीमीटर। ये Potato की स्पेसिंग है। फ्लावर टाइप की बात करें तो इसका जो फ्लावर टाइप होता है वो होता है हर्माफ्लोराइट फ्लावर। इन्फ्लोरेसेंस की बात करें तो इसका जो इन्फ्लोरेसेंस है उसको साइमोस कहा जाता है। टाइप ऑफ पोलिनेशन तो Potato सेल्फ पोलिनेटेड क्रॉप है, Potato है जो है सेल्फ पोलिनेटेड क्रॉप है। फ्रूट टाइप, इसका जो फ्रूट टाइप है वो बेरी होता है। Potato का जो फ्रूट टाइप होता है वो बेरी होता है। Potato tubers at borne at stolon, जो Potato है वो स्टोलन के एंड पे आ, लगता है या वहाँ से उत्पन्न होता है।
Potato tuber dormancy more than eight to ten week और टू टू थ्री मंथ। जो Potato ट्यूबर में डोरमेंसी पाई जाती है वो आठ से दस सप्ताह से ज़्यादा या दो से तीन महीने तक पाई जाती है। Tuber are soaked in one percent thiourea one P P M G A three for one hour for breaking dormancy. Dormancy को ब्रेक करने के लिए एक प्रतिशत थायोयूरिया और एक P P M G A three के घोल में उसको एक घंटे के लिए डुबो कर रखने पर जो Potato ट्यूबर है उसकी डोरमेंसी को ब्रेक किया जा सकता है। आप soil pH for potato cultivation, तो Potato cultivation के लिए जो सॉइल पीएच होना चाहिए वो होना चाहिए five point five to seven point five in acidic to nature. जो पीएच होता है वो एसिडिक टू नेचुरल होना चाहिए। मैक्सिमम एरिया की बात करें तो वो पाया जाता है जो सॉइल की बात एरिया आता है सॉइल का जिसमें Potato लगाया जाता है वो सबसे ज़्यादा सॉइल होती है एलुवियल सॉइल। एलुवियल सॉइल जिसका जो होनी चाहिए उस मतलब एलुवियल सॉइल में ही Potato की खेती सबसे ज़्यादा की जाती है। Favourable temperature for tuber formation is below 21 degree. Tuber formation के लिए जो टेम्परेचर होना चाहिए वो 21 डिग्री से कम होना चाहिए। Most of the potato cultivar do not tuberize when night temperature is more than 23 degree Celsius. बहुत सारे कल्टीवर ऐसी हैं जिनमें अगर रात का तापमान 23 डिग्री से अगर अधिक जाता है तो वो उसमें ट्यूबराइजेशन या उसमें ट्यूबर नहीं बन पाते हैं। Potato require long day condition during growth. Growth के दौरान इसको लॉन्ग डे की, लॉन्ग डे की आवश्यकता होती है, जबकि ट्यूबराइजेशन के दौरान इसको शॉर्ट डे की आवश्यकता होती है। Ridge and furrow method is most suitable for potato cultivation. Potato cultivation के लिए अगर सबसे अच्छी कोई मेथड है तो वो है रीजन फरो। रीजन फरो जो मेथड है वो Potato cultivation के लिए सबसे अच्छी विधि मानी जाती है। Earthing up is done a done forty day after sowing. जो मिट्टी चढ़ाने का कार्य किया जाता है आलू में वो किया जाता है चालीस दिन के बाद, बुआई के चालीस दिन के बाद इसमें मिट्टी चढ़ाने का काम किया जाता है। N two is most important nutrient for potato crop. जो नाइट्रोजन है वो Potato cultivation के लिए सबसे महत्वपूर्ण पोषक तत्व है। Solanine content five milligram in सौ ग्राम। जो सोलेनिन कंटेंट होना चाहिए या होता है वो होता है पाँच मिलीग्राम, सौ ग्राम में पाँच मिलीग्राम सोलेनिन कंटेंट होता है। Greater than twenty milligram per hundred gram solanine content in potato is unfit for consumption. अगर बीस ग्राम से बीस मिलीग्राम से अधिक अगर उसमें सोलेनिन पाया जाता है सौ ग्राम में तो वो खाने योग्य नहीं माना जाता है।
हार्वेस्टिंग की बात कर ली जाए तो harvesting complete before rise temperature from 30 degree Celsius. हाँ, Potato की हार्वेस्टिंग तापमान 30 डिग्री से ऊपर जाए उसके पहले कर लेनी चाहिए। Freshly harvested potato contain 80% water and 20% dry matter. जो हार्वेस्ट किया गया फ्रेशली Potato उसमें 80% तक पानी और 20% तक ड्राई मैटर पाया जाता है। वेयर हाउस स्टोरेज, स्टोरेज में वेयर हाउस में अगर स्टोरेज करते हैं तो वहाँ 8 से 10 डिग्री सेल्सियस तापमान और वहाँ की जो ह्यूमिडिटी होनी चाहिए वो होनी चाहिए कम से कम 80%। अगर कोल्ड स्टोरेज की बात करें तो वहाँ का तापमान होता है 2 से 4 डिग्री सेल्सियस और 75 से अस्सी प्रतिशत वहाँ की रिलेटिव ह्यूमिडिटी होनी चाहिए। दो दो डिग्री सेल्सियस से कम तापमान पर Potato में फ्रीजिंग इंजरी हो जाती है एक से दो डिग्री सेल्सियस तापमान पर, और जीरो डिग्री सेल्सियस पर उसमें चिलिंग इंजरी आ जाती है। ये Potato के डिसऑर्डर हैं। अब अर्ली वेराइटी की बात कर ली जाए तो अर्ली वेराइटी है उसकी Kufri अशोका, Kufri चंद्रमुखी, Kufri जवाहर, Kufri कुबेर, Kufri लवकार और Kufri सूर्या। मिड वेराइटी की बात करें तो Kufri अलंकार, Kufri आनंद, Kufri अरुण, Kufri बहार, Kufri चिप्सोना फोर, Kufri गंगा, Kufri गौरव, Kufri गिरिराज, Kufri हिमालिनी, Kufri ज्योति, Kufri कंचन, Kufri लालिमा, Kufri मेघा, Kufri मोहन, Kufri मुथु, Kufri रेड, Kufri सदाबहार, Kufri संगम, Kufri शैलजा और Kufri सतलज इसकी मिड वेराइटियाँ हैं। अगर लेट वेराइटी में बात करें तो Kufri चमत्कार, Kufri हिमसोना, Kufri जीवन, Kufri काशी गारो, Kufri कुमार, Kufri कुंदन, Kufri नवीन और Kufri नीला इसकी लेट वेराइटी है, और Kufri सफ़ेद, Kufri सिंदूरी। अब बात करते हैं वेराइटी के कुछ स्पेशल कैरेक्टर के, किस वेराइटी के क्या क्या स्पेशल कैरेक्टर के हैं, जैसे कि वो लेट ब्लाइट रेसिस्टेंट है या टॉलरेंट है या फॉस्ट टॉलरेंट है, तो वो स्पेशल कैरेक्टर किस किस वेराइटी के कौन कौन से स्पेशल कैरेक्टर उनके बारे में हम चर्चा कर लेते हैं। सबसे पहली आती है Kufri खयाती। ये है अर्ली वेराइटी, अर्ली वेराइटी है Kufri खयाती जो रेसिस्टेंट टू लेट ब्लाइट है, लेट ब्लाइट और अर्ली ब्लाइट के प्रति रेसिस्टेंट है और early bloomer and suitable for high density chrome क्रॉपिंग और हाई डेंसिटी क्रॉपिंग के लिए भी ये सूटेबल है। दूसरी है Kufri देवा। जो Kufri देवा है वो लेट वेराइटी है और frost tolerant and good for keeper, ये फर्स्ट टॉलरेंट है। अब आगे आती है जो मिड वेराइटी है, उनके कैरेक्टर कौन कौन से, ये सब मिड वेराइटी है। उसमें सबसे पहली है Kufri शीतमान। तो जो Kufri शीतमान है ये फर्स्ट के प्रति रेसिस्टेंट वेराइटी है और Kufri शीतमान को कई परीक्षाओं में पूछा गया। अगली है Kufri बादशाह, इसको भी कई एग्जामों में पूछा गया है। Resistant to late blight, early blight और Potato वायरस एक्स। ये और ये इसी को जो Kufri बादशाह है इसको मल्टीपल डिसीज रेसिस्टेंट भी बोला जाता है। Kufri चिप्सोना, तो जो Kufri चिप्सोना है resistant to late blight and suitable for chips and French fries. जो Kufri वन टू थ्री मतलब Kufri चिप्सोना वन, Kufri चिप्सोना टू और Kufri चिप्सोना थ्री ये रेसिस्टेंट टू लेट ब्लाइट और suitable for chips and French fries. Kufri Fryom ये resistant to late blight, potato virus Y and suitable for French fries. अगली आती है Kufri fry Sona, resistant to late blight and suitable for French fries. उसके बाद आती है Kufri Girima, resistant to late blight. Kufri Girdhari highly resistant to late blight and long tuber dormancy, इसमें जो ट्यूबर डोरमेंसी पाई जाती है वो भी ज़्यादा पाई जाती है। अगली आती है Kufri Karan, high high resistant to late blight, six potato virus and potato cyst nematode. उसके बाद आती है Kufri ललित, जो लेट ब्लाइट के प्रति रेसिस्टेंट है। Kufri Manik resistant to late blight and rich in micronutrient, इसमें आयरन और जिंक अधिक मात्रा में पाया जाता है और एंथोसाइनिन और कैरोटेनॉइड भी इसमें पाए जाते हैं और सूटेबल फॉर ईस्टर्न प्लेन और ईस्टर्न प्लेन के लिए सूटेबल वेराइटी है। अगली आती है Kufri Nilima, resistant to late blight and potato cyst nematode. Kufri Swarna resistant to late blight and potato cyst nematode. अगली वैरायटी आती है मिड वैरायटी, वो आती है Kufri नीलकंठ। तो जो Kufri नीलकंठ है ये है resistant to late blight, rich in antioxidant, anthocyanin and carotenoids, excellent flavour and specially speciality of potato. इसमें जो फ्लेवर है वो स्पेशल प्रकार का होता है। Kufri Pushkar resistant to late blight. Kufri Sahyadri highly resistant to cyst nematode और moderate resistant to late blight. Kufri Sepra resistant to late blight. और आगे जो वैरायटी आती है वो है Kufri थार वन, Kufri थार टू और Kufri थार थ्री। ये है डोट ड्रोट टॉलरेंट वैरायटी और उसमें लगभग बीस प्रतिशत पानी की बचत की जा सकती है। अगली वैरायटी आती है, ये अलग ही है, nave leaf, it is a transgenic variety. ये ट्रांसजेनिक वैरायटी है Potato की और resist against Colorado potato beetle, ये Potato की ट्रांसजेनिक वैरायटी है। अप टू डेट जो वैरायटी है वो इंट्रोड्यूस की गई थी, इंट्रोड्यूस वैरायटी है और इंट्रोड्यूस किया गया था इसको नॉर्थ आयरलैंड से।
अब इंसेक्ट पेस्ट की बात कर ली जाए तो Potato में सबसे ज़्यादा वो जो इंसेक्ट लगता है वो लगता है एफिड माइजस पर्सी पर्सी। और ये जितनी भी Potato की वायरल डिसीज होती है, वायरस जनित जो बीमारियाँ होती हैं उसको ट्रांसमिट करने का काम करता है। अगला आता है लीफ हॉपर इम्पोस इम्पोस्का फेबी इम्पोस्का फेबी और ये ट्रांसमिट करता है जो माइकोप्लाज्मल डिसीज है उनको ये ट्रांसमिट करता है। Cut worm potato cutworm Agrotis epsilon, potato tuber moth पेथोरिम पेथोरिमा operculella. Disease की बात कर ली जाए तो लेट ब्लाइट फाइटोप्थेरा इन्फेस्टेंस के कारण होती है। Potato वार्ट फाइनोट्राइकम एंडोबायोटिकम के कारण होता है। ब्लैक स्कार होता है राइजोक्टोनिया सोलेनाई के कारण। ड्राई रोट होता है फ्यूजन स्पीसीज के कारण। सॉफ्ट रोट होता है इरवेनिया कोरोटोवोरा के कारण। और जो बैक्टीरियल विल्ट है वो होते हैं रास्टोलम सोलेनोसेरम के कारण होता है। Potato स्कैब होता है स्ट्रेप्टोमाइसस स्केबी के कारण। और जो Potato स्कैब है वो जनरली होता है अल्कलाइन सॉइल में। वायरल डिसीजेस की बात करें तो Potato लीफ कर्ल होता है और Potato लीफ रोल और सर्व मोजेक वायरस ये ट्रांसमिट होता है एफिड के द्वारा। लेट लेटेंट और फेयर मोजेक ये होता है पीवी एक्स और एस वायरस के कारण और ये भी ट्रांसमिट होता है एफिड के द्वारा। नेमाटोड की बात करें तो golden cyst nematode Globoderma rostochiensis इसका वानस्पतिक नाम है और cyst nematode is present in southern hill only, ये केवल साउथर्न हिल में पाया जाता है और इस सीरियस प्रॉब्लम इन नीलगिरी है, नीलगिरी हिल में ये ज़्यादा प्रॉब्लम है। फिजियोलॉजिकल डिसऑर्डर की बात करें तो Potato का सबसे पहला फिजियोलॉजिकल डिसऑर्डर है ब्लैक हार्ट। ये होता है लेक टू नाइट्रोजन नाइट्रो ऑक्सीजन के कारण और पुअर वेंटिलेशन के कारण। अगर हवा का आदान प्रदान आसानी से नहीं हो पा रहा है, जहां हमने आलू स्टोर करके रखा हुआ है तो वहाँ ये ब्लैक हार्ट हो जाता है। और अगर वहाँ का तापमान भी अधिक है तीस से पैंतीस से चालीस डिग्री तो भी ब्लैक हार्ट होने के चांसेस बढ़ जाते हैं। इंटरनल ब्राउन स्पॉट, तो इंटरनल ब्राउन स्पॉट जो होता है वो होता है मॉइस्चर डिफिशियंसी के कारण। होलो हार्ट, होलो हार्ट होता है एग्जैक्ट ज़्यादा मात्रा में नाइट्रोजन का प्रयोग करने पर जो Potato है उसमें होलो हार्ट हो जाता है। चिलिंग इंजरी होती है ड्यू टू लो टेम्परेचर, जिसमें अगर आलू को जीरो डिग्री सेल्सियस तापमान पर अगर स्टोर करके रखा जाता है तो वो उसमें चिलिंग इंजरी हो जाती है। और फ्रीजिंग इंजरी होती है जब इसको एक से दो डिग्री तापमान तक रिस्टोर करके रखेंगे तो उसमें फ्रीजिंग इंजरी हो जाती है। इसलिए कोल्ड स्टोरेज का जो तापमान रखा जाता है वो रखा जाता है दो से चार डिग्री सेल्सियस, और जो वेयर हाउस है उसका जो तापमान रखा जाता है वो रखा जाता है आठ से दस डिग्री सेल्सियस। ग्रीनिंग की बात करें तो Potato की जो ग्रीनिंग हो जाती है वो हो जाती है due to excessive exposure of sun rays. अगर धूप में अगर आलू खुला रह जाता है तो उसकी जो स्क्रीन है वो जो स्किन है वो ग्रीन हो जाती है, तो वो इसकी, वो उसका डिसऑर्डर है। अब कुछ स्पेशल इसमें जो ऑपरेशंस हैं वो उनकी बात कर ली जाए तो उसमें जो सबसे पहला है वो किया जाता है seed plot technique. Seed plot technique क्या होती है? The principles of seed plot techniques is growing of seed potato crop using healthy seed during low aphid infestation या लो एफिड पीरियड। आलू को सीड के लिए तब उगाया जाता है जब वहाँ जो एफिड है वो कम से कम हो। जो एफिड इन्फेस्टेशन सबसे कम कब होता है? वो होता है अक्टूबर टू जनवरी के फर्स्ट वीक तक। अक्टूबर से जनवरी के फर्स्ट वीक तक एफिड का की जो पॉपुलेशन है वो कम होती है, तो उस दौरान आलू को सीड के लिए उगाया जा सकता है। और उसके बाद cutting of haulms, haulms at harvest the crop before crossing damage level. जब तक कि एफिड का जो डैमेज लेवल वो क्रॉस न कर जाए, तो जो एफिड का जो डैमेज क्रॉसिंग लेवल है वो है 20 एफिड प्रति 100 लेवल। अगर 20 पत्तियों पर 100 एफिड से अगर ज़्यादा हैं या 100 पत्तियों पर 20 एफिड से ज़्यादा हैं तो वो उसकी जो डैमेज का जो लेवल है वो क्रॉस कर जाता है, तो उसके पहले ही हमको Potato को हार्वेस्ट कर लेना चाहिए। उसके बाद एक और प्रोसेस होती है डी हेल्यूमिंग। डी हेल्यूमिंग जो प्रोसेस है it is practice that is done in potato by removing the haulms. जो हुल्म्स हैं उसको रिमूव करेंगे। द एरियल पार्ट, हुल्म क्या होता है? The aerial part of the plant when the plant turn yellow. जब पौधे हल्के पीले होने लगे तो उसका जो ऊपरी हिस्सा है पौधे का उसको काट दिया जाता है। ये क्यों किया जाता है? So stop the plants vegetative growth, plant की वेजिटेटिव ग्रोथ को रोकने के लिए। और डी हेल्यूमिंग की जाती है कब? 10 से 15 दिन पहले, हार्वेस्टिंग के 10 से 15 दिन पहले इसकी डी हेल्यूमिंग की जाती है। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर करें। और हमारा अगर कंटेंट आपको पसंद आए तो अपने दोस्तों को भी इसको शेयर ज़रूर करें। और इसी प्रकार के वीडियो प्राप्त करने के लिए हमारे चैनल Horti Mantra को आज ही सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।